हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे Castor oil इस ड्रग के बारे में। तो Castor oil को हम हिंदी में एरंडी का तेल कहते हैं। और आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो आज के वीडियो में देखेंगे फ्रेंड्स हम इसका synonym, biological source, family, organoleptic character, chemical constituent and uses. तो Castor oil का Synonym है ओलियम रिसिनी। इसका Biological Source है castor oil is a fixed oil obtained by cold expression of kernels of seeds of Ricinus communis. इसकी जो Family है वो यूफोरबियासी है। अब देखते हैं इसके Organoleptic Character. तो इसका जो कलर है वो पेल येलो और कलरलेस लिक्विड, ये इसका कलर रहता है। इसकी ऑर्डर नॉशिएटिंग है और स्लाइटली एक्रिड इसकी टेस्ट है। अब देखते हैं इसमें कौन से कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट रहते हैं। तो इसमें रिसिनोलिक एसिड ये केमिकल कंस्टिट्यूएंट प्रेजेंट रहता है। Castor oil की जो विस्कोसिटी रहती है वो उसमें प्रेजेंट रिसिनोलिक एसिड के वजह से रहती है। नेक्स्ट केमिकल कंस्टिट्यूएंट है isoricinoleic acid, linoleic acid, stearic acid, isostearic acid. ये हो गए chemical constituent of castor oil. अब देखते हैं इसके Uses. तो ये लैक्सेटिव करके यूज़ होता है। नेक्स्ट यूज़ है इसका यूज्ड फॉर ल्यूब्रिकेशन कमर्शियली। ये फ्रिक्शन को कम करता है और स्मूथ एक्शन देता है। नेक्स्ट यूज़ है कि ये paint, varnishes, polishes and spirit के प्रिपरेशन में यूज़ होता है और एक कॉन्ट्रासेप्टिव क्रीम और जेलीज में भी यूज़ होता है। लिपस्टिक के प्रिपरेशन में भी इसका यूज़ किया जाता है और टूथ फॉर्मूलेशन में भी इसका यूज़ होता है। ये हो गए Uses of Castor oil. और, और भी इसका एक यूज़ है कि ये हेयर ऑयल और हेयर फिक्सर जैसे कॉस्मेटिक फॉर्मूलेशन रहते हैं उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। ये हो गए Uses. Thank you friends.